एक्सरसाइज 2.1 से क्वेश्चन नंबर 5 करेंगे। Find the perimeters of number one triangle ABE. इस फिगर के अंदर ट्रायंगल ABE का पेरीमीटर निकालना है। Number two the rectangle BCDE in this figure, और BCDE का पेरीमीटर निकालना है। हुज पेरीमीटर इज ग्रेटर, फिर ये भी बताना है कि किसका पेरीमीटर बड़ा है। तो नंबर वन से शुरू करते हैं, perimeter of triangle ABE। अब पेरीमीटर होता है किसी भी क्लोज्ड फिगर की जो बाउंड्री है उसकी जो सारी साइड्स होती हैं उनका सम होता है। यहाँ पे ट्रायंगल की तीन साइडें हैं, ए बी, बी ई और ए ई, इनका सम कर देंगे तो इसका पेरीमीटर आ जाएगा। तो ए बी ई का पेरीमीटर के लिए इस ए बी साइड की लेंथ को जोड़ेंगे, बी ई साइड की लेंथ को हम प्लस करेंगे और ए ई साइड को प्लस करेंगे। वैल्यू भरते हैं इनकी। ए बी की लेंथ है फाइव बाय टू, बी ई की लेंथ है टू थ्री बाय फोर और ए ई की लेंथ है थ्री थ्री बाय फाइव। अभी यहाँ पे ये वाला फ्रैक्शन तो इंप्रॉपर फॉर्म में है, लेकिन ये दोनों मिक्स फ्रैक्शन है, तो मिक्स फ्रैक्शन को हम डायरेक्ट सॉल्व नहीं कर सकते। मिक्स फ्रैक्शन से पहले हमको इसे इंप्रॉपर फ्रैक्शन में बनाना पड़ता है। तो इस वाले को तो मैं एज इट इज ही लिखूंगा और इनको मैं इंप्रॉपर बनाता हूं। तो इन दोनों की मल्टीप्लाई की जाती है, फोर टू ज़ार एट और एट में थ्री प्लस करेंगे तो इलेवन, तो ऊपर इलेवन बन जाएगा, नीचे चेंज नहीं होता है, एज इट इज ये फोर ही रहेगा। इसी तरह से फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन, फिफ्टीन में थ्री प्लस करेंगे तो एटीन ऊपर बन जाएगा, नीचे फाइव एज इट इज रहेगा। अब इनका करना है सम। ये सारे के सारे जो फ्रैक्शंस हैं इनके डिनोमिनेटर सेम नहीं है, तो इनके डिनोमिनेटर का हमको पहले एलसीएम लेना पड़ेगा। तो टू का, फोर का और फाइव, इन तीनों का एलसीएम निकालते हैं। टू से शुरू करता हूं मैं, टू को टू से डिवाइड करेंगे तो वन आएगा, फोर को टू से डिवाइड करेंगे तो टू आ जाएगा। फाइव टू से पूरा डिवाइड होता नहीं है तो एज इट इज फाइव ही लिख देंगे। अभी यहाँ टू से मुझे ये डिवाइड होता हुआ दिख रहा है तो टू से ही चलाएंगे क्वेश्चन को। ये ऑलरेडी वन बन चुका है, टू को टू से डिवाइड करेंगे तो वन आ जाएगा, फाइव एज इट इज रहेगा। अभी यहाँ दोनों तो ये वन बन चुके हैं और ये फाइव सिर्फ फाइव से ही डिवाइड होगा, तो फाइव से इसे मैं डिवाइड करूंगा, फाइव को फाइव से डिवाइड करेंगे तो ये वन आ जाएगा। अब इस तरफ ये जो फैक्टर्स आए हैं इनका करेंगे हम प्रोडक्ट, तो ये हमको एलसीएम देगा। तो एलसीएम हो जाएगा टू टू ज़ार फोर और फोर फाइव ज़ार ट्वेंटी, एलसीएम ट्वेंटी आ गया। अब मुझे सब की जगह पे नीचे ट्वेंटी ही बनाना है, ये 20 हो गया। अब ऊपर देखते हैं बारी बारी से तीनों fraction में। इस टू को भी मुझे 20 के बराबर करना है, तो इस टू को 20 बनाने के लिए इसे मुझे 10 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। जब यहाँ 10 से किया है तो फिर ऊपर भी 10 से ही करना पड़ेगा। तो फाइव टेन जार मैं यहाँ पे लिखूंगा। नेक्स्ट चलते हैं, यहाँ नीचे फोर है, फोर को मुझे 20 के बराबर बनाना है तो फोर को फाइव से मल्टीप्लाई करके 20 बनता है। अब यहाँ फाइव से किया है तो यहाँ भी फाइव से ही करना पड़ेगा, तो ऊपर ऊपर वैल्यू आएगी इलेवन फाइव जार। आगे बढ़ते हैं, यहाँ फाइव है, फाइव को मुझे ट्वेंटी बनाना है तो फोर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, फाइव फोर ज़ार ट्वेंटी होता है। यहाँ फोर है तो यहाँ भी फोर से ही मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ऊपर हो जाएगा एटीन इंटू फोर। ये मेन स्टेप होता है। इसके बाद जो आपको दिखाई दे रहा है एग्जैक्टली आपको वही करना है, यानी यहाँ करना है इनका प्रोडक्ट, तो फाइव टेन ज़ार हो गया है फिफ्टी, इलेवन फाइव ज़ार हो गया है फिफ्टी फाइव, और एटीन को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो एटीन फोर ज़ार होता है सेवेंटी टू। नीचे as it is same to same ये ट्वेंटी ही रहेगा। नेक्स्ट स्टेप में ऊपर के जो तीनों नंबर्स हैं इनका हम सम कर देंगे, तो फिफ्टी में फिफ्टी फाइव प्लस करेंगे और सेवेंटी टू प्लस करेंगे, तो फाइव और टू हो गया सेवन, ये टेन और सेवन हो गया है सेवनटीन, वन हंड्रेड सेवेंटी सेवन तो आ गया है ऊपर और नीचे है ट्वेंटी। अब ये अपने लोएस्ट फॉर्म में ही है, मैं देख रहा हूं कि किसी से कट तो रही नहीं है। तो जब आपका आंसर इस तरह से आता है और ध्यान दें कि अगर ऊपर बड़ा नंबर आ रहा है और नीचे छोटा आ रहा है तो इस इंप्रॉपर fraction को आप फिर से मिक्स fraction बना देंगे, यानी 177 को आपको 20 से डिवाइड करना है। तो 20 से जब डिवाइड करेंगे तो ये 28 पे जा रहा है, 28 ज़ार 160 होता है, 7 आ गया, 1 आ गया, तो 8, ये जो 8 है ना ये आपका होल नंबर है, यानी इतना तो पूरा पूरा है, तो इसे यहाँ पे लिखेंगे बीच में 8, और नीचे की चीज चेंज होती नहीं है, ये 20 एज it is रहेगा, और जो रिमाइंडर आता है ये ऊपर आ जाता है। ये दिखाता है कि 8 तो पूरे हैं, 8 सेंटीमीटर तो पूरे पूरे हैं और आगे थोड़ा सा fraction भी है, तो 8 17 अपॉन ट्वेंटी सेंटीमीटर इस ट्रायंगल का पेरीमीटर हो गया। सेकंड में हमें रेक्टेंगल का पेरीमीटर निकालना है। चलिए अब रेक्टेंगल के लिए क्वेश्चन करते हैं। तो रेक्टेंगल का पेरीमीटर का फॉर्मूला होता है टू लेंथ प्लस ब्रेड्थ। क्यों? क्योंकि रेक्टेंगल के अंदर ये जो लंबी वाली साइड्स होती हैं इन्हें हम लेंथ बोलते हैं और ये दोनों सेम होती हैं, और ये जो छोटी वाली साइड्स होती हैं इन्हें हम ब्रेड्थ बोलते हैं और ये दोनों सेम होती हैं। तो लेंथ और ब्रेड्थ, लेंथ और ब्रेड्थ को प्लस करके हम टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो इसकी चारों साइडों की जो लंबाई है वो हमें पता चल जाती है। तो perimeter of rectangle B C D E, तो फॉर्मूला लिख देते हैं पहले टू लेंथ प्लस ब्रेड्थ।
अब यहाँ पे वैल्यू पुट कर देते हैं। यहाँ जो लेंथ है वो ये वाली है, ये जो बीई है ना, ये इसकी लंबाई है, इतना ही ये same to same C D होगा। तो टू का टू लिख दिया मैंने, और लेंथ की जगह लिखा जाएगा two three by four plus breadth पे आते हैं, ये इसकी चौड़ाई है ब्रेड्थ, ये जो ईडी है ये इसकी ब्रेड्थ है seven upon six. Next step में टू एज इट इज. अब अंदर मैं देख रहा हूं कि ये मिक्स fraction है तो इसे इम्प्रॉपर fraction बना लेते हैं पहले। Four to jar eight, nine ten eleven, तो ये ऊपर इलेवन हो गया, नीचे फोर एज इट इज रहेगा। ये seven upon six proper improper form में ही है, इसका हम कुछ नहीं करेंगे, एज इट इज लिख देंगे। बाहर टू एज इट इज रहेगा। अब अंदर अंदर मुझे इनका सम करना है, तो सम करने के लिए मैं देख रहा हूं कि नीचे डिनोमिनेटर सेम नहीं है, तो इनका हम निकालेंगे एलसीएम। तो फोर और सिक्स का एलसीएम निकाल लेते हैं, टू से जाएगा, फोर को टू से डिवाइड करेंगे टू आएगा, सिक्स को टू से डिवाइड करेंगे थ्री आ जाएगा। यहाँ ये वैल्यू टू से जा रही है तो टू से चलाएंगे क्वेश्चन को, टू को टू से डिवाइड किया तो वन आया, थ्री टू से पूरा डिवाइड नहीं होता तो एज इट इज थ्री ही लिखा जाएगा। अब यहाँ ये, ये तो वन ऑलरेडी बन चुका है, ये थ्री थ्री से ही डिवाइड होगा, थ्री को थ्री से डिवाइड करेंगे तो वन हो गया। यहाँ पे क्वेश्चन मेरा ये खत्म हो गया। अब जो ये आए हैं two into two into three, ये एलसीएम बनाएंगे, टू टू ज़ार फोर, फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व, तो इस क्वेश्चन का एलसीएम बन गया है ट्वेल्व। अब सेम टू सेम हम एग्जैक्टली वही करेंगे जो हमने पिछले वाले पार्ट के अंदर किया है। यहां फोर को ट्वेल्व बनाना है तो फोर को ट्वेल्व बनाने के लिए थ्री से मल्टीप्लाई करना होगा, तो यहां ऊपर भी थ्री से ही मल्टीप्लाई किया जाएगा। ये आप यहां ना लिख के ना अपने दिमाग में भी रख सकते हैं, मैं लिख के इसलिए दिखा रहा हूं ताकि आपको समझ में आ जाए। तो इलेवन थ्री जार ऊपर लिखा जाएगा, प्लस का प्लस, यहां सिक्स को ट्वेल्व बनाने के लिए टू से मल्टीप्लाई किया जाएगा तो ऊपर भी टू से ही करना पड़ेगा, तो यहां सेवन इंटू टू लिखा जाएगा। ये आपका मेन स्टेप है। अब सॉल्व करते हैं आगे इसको। ये जो टू और ट्वेल्व है इसे तो मैं यहीं पे काट लेता हूं क्योंकि ये मल्टीप्लाई में है ना, टू और ट्वेल्व मल्टीप्लाई में है, तो टू वन ज़ार टू और इसको जब हम टू से डिवाइड करेंगे तो सिक्स आ गया, यहां टू खत्म हो गया। अब नीचे यहां पे बचा है सिक्स और इलेवन थ्री ज़ार थर्टी थ्री यहां पे हो गया और सेवन टू ज़ार फोर्टीन ये यहां पे हो गया। अब ऊपर इनका प्रोडक्ट सॉरी इनका एडिशन कर देते हैं, तो थर्टी थ्री के अंदर फोर्टीन प्लस कर देंगे तो ये सेवन हो गया पीछे और ये फोर हो गया, फोर्टी सेवन ऊपर आ गया और नीचे है सिक्स। अब फोर्टी सेवन और सिक्स ये सेम टेबल में तो आते नहीं है, तो इनका हम लोएस्ट फॉर्म तो कर नहीं सकते, लेकिन ऊपर का नंबर बड़ा है तो इसे हम मिक्स fraction में जरूर बना सकते हैं। तो फोर्टी सेवन को डिवाइड करना होगा सिक्स से, अब सिक्स के टेबल में फोर्टी सेवन लाना है तो सिक्स सेवन ज़ार फोर्टी टू आता है और रिमाइंडर आ गया यहाँ पे फाइव, यानी ये जो सेवन है ये होल है, इतना तो पूरा पूरा है, तो ये सेवन बीच में लिखा जाएगा, नीचे चेंज होता ही नहीं है, और ये जो रिमाइंडर है ये ऊपर आ जाएगा। और सेंटीमीटर में है सारा क्वेश्चन, तो ये सेंटीमीटर हो गया, यानी seven five upon six centimetre. ये दिखाता है कि सेवन तो पूरे पूरे हैं और उसके आगे सेवन से थोड़ा सा ज्यादा और भी है, तो ये इसका पेरीमीटर हो गया। अब दोनों पेरीमीटर मैंने निकाल दिए। आगे ये भी पूछा है कि किसका पेरीमीटर ज्यादा है। अब ये नीचे वाले आंसर पे आप ध्यान दीजिए, ये ट्रायंगल वाला पेरीमीटर है और ये मैंने निकाला है रेक्टेंगल का। तो ट्रायंगल का तो है एट एंड समथिंग और ये है सेवन एंड समथिंग, तो एट साफ दिखाई दे रहा है कि एट बड़ा है, तो ये ट्रायंगल का जो पेरीमीटर है ये बड़ा है। तो लास्ट में हम अपना आंसर भी लिखेंगे यहाँ पे, perimeter of triangle is greater. Question खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।